दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि 20 अगस्त दिन रविवार को सावन माह की बड़ी विनायक चतुर्थी है। विनायक चतुर्थी, संकट चतुर्थी पर यदि आप अपने विघ्नों को दूर करना चाहते हैं, महादेव से मनचाही कामना को पूर्ण करना चाहते हैं, तो इस एक छोटे से उपाय को मात्र आपको कर लेना है। प्रदोष काल के समय पर आपको इस उपाय को करना है। आप सभी जानते हैं कि प्रदोष काल का समय महादेव को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और उत्तम माना जाता है। इस समय पर हर का कोई भी व्यक्ति सच्ची मन से और पूर्ण विश्वास से यदि इस एक उपाय को करता है तो महादेव उसकी कामना को पूर्ण कर देते हैं। यदि आपके घर में आर्थिक तंगी है, आर्थिक तंगी का आपको सामना करना पड़ रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में 41 गेहूं के दाने का यह एक अनोखा उपाय आपको कर लेना है। इस अचूक उपाय को करने से जीवन की सभी कामनाएं पूर्ण होंगी और महादेव का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। इस उपाय के लिए आपको 41 गेहूं के दाने लेने हैं। ध्यान रखिए, जो दाने आप ले रहे हैं वह खंडित नहीं होने चाहिए और दानों को अलग ही पहले कर लेना है आपको। अब प्रदोष काल के समय पर 41 गेहूं के दानों को लेकर आपको महादेव के मंदिर चले जाना है। भगवान शिव के मंदिर जाकर भगवान शिव के समक्ष में अपने दाएं हाथ यानी कि सीधे हाथ की हथेली पर इन 41 गेहूं के दानों को रखकर 7 बार अपनी कामना को दोहराकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र के साथ शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। सच्चे मन से और पूर्ण विश्वास के साथ यदि आप इस उपाय को करेंगे तो आपकी कामना महादेव अवश्य ही पूर्ण करेंगे। धन्यवाद दर्शकों। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा, उपाय पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।